स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेडिकल न्यूज़ के एक फ्रेश एपिसोड में। मेरा नाम है नीरवन। आज भी मेरे पास काफ़ी कमाल के मेडिकल न्यूज़ है जो आपको मिस नहीं करनी चाहिए। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो, अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो और साथ ही दबा दो बेल के आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट जो है वो मिस ना करो। रिकवरी रेट की बात करें तो वो वही है 96.5% के आसपास। टोटल एक्टिव केसेस जो है वो बहुत ही कम हो रहा है, two lakh thirteen thousand six hundred and three cases बचे हुए हैं। अब तक इंडिया में जो है वो one lakh fifty one thousand seven hundred and twenty seven deaths जो है वो रजिस्टर हुए हैं। ये नंबर जो है ना वो काफ़ी स्लोली जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है एम्स के एक्स डायरेक्टर के साथ। उनका ये कहना है कि कोवैक्सीन जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो है उठाए गए हैं। उठाने के पीछे एक वैलिड रीज़न ये है, हमने जो है वो कोविशील्ड को अप्रूवल दिया, लेकिन हमें पता है कि कोविशील्ड कितनी एफिशिएंट है। कोविशील्ड जो है वो अराउंड 61% एफिशिएंट होती है जब फुल डोज दिया जाता है, एंड अप्रॉक्सीमेटली 90% जब हाफ डोज दिया जाता है। तो हमें ये पता है, लेकिन ये चीज़ हमें कोवैक्सीन के बारे में नहीं पता है, इसलिए क्वेश्चंस उठ रहे थे। लेकिन एक्स एम्स के डायरेक्टर ने भी कहा है ये सेफ़ है, और ऐसा भी क्यों वो भी समझ लो, क्योंकि ये वैक्सीन जो है वो एक इन एक्टिवेटेड वैक्सीन है जिसे काम करने में भी समय लगता है, इसीलिए ये सेफ वैक्सीन हमेशा रहेगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है वैक्सीन की एफिशिएंसी के साथ। तो यहाँ पे depression एंड स्ट्रेस के कारण जो है वो वैक्सीन की एफिशिएंसी जो है वो कम हो सकती है। तो अभी के टाइम में ऐसा ज़रूरी होगा हम सभी के लिए कि हम एक, आ, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, क्योंकि depression एंड स्ट्रेस से जो है वो एफिशिएंसी पर असर हो सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है दिल्ली के साथ। यहाँ पे दिल्ली गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि COVID-19 की जो गाइडलाइंस है यूके के, यूके से आने वाली फ़्लाइट्स के लिए वो वही रहेगी टिल थर्टी फर्स्ट जैन। तो यही क्वारंटाइन किया जाएगा, लोगों को टेस्ट किया जाएगा ताकि जो है यूके का नया स्ट्रेन जो है वो इंडिया में ना फैले। और यहाँ पे एक बात डेफिनेटली कहनी पड़ेगी कि इस बार जो है जब फर्स्ट टाइम कोरोना स्प्रेड हुआ था मार्च 2020 में, तो इंडिया इतना प्रिपेयर्ड नहीं था, लेकिन जब यूके का नया स्ट्रेन पता चलाना ऐसे ही फ्लाइट्स को ब्लॉक किया गया और अब तक इंडिया में बहुत ही कम केसेस जो है ना वो रजिस्टर हुए हैं नए स्ट्रेन के। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है अगेन कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन के साथ। तो यहाँ पे एमपी जो है, एमपी के सीएम शिवराज जी, उन्होंने कहा है कि कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है। हालांकि अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो डिफरेंस ज़रूर से है, लेकिन वैक्सीन दोनों जो है वो आपको समान अंतर से प्रोटेक्शन देगी, तो इस तरह से इन दोनों में कोई भी डिफरेंस जो है वो नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है रिपब्लिक डे चीफ गेस्ट के साथ। यहाँ पे इंडिया में जो है इस बार 26 जैन के दिन जो है वो यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन आने वाले थे, लेकिन वहाँ की सिचुएशन काफ़ी ख़राब होने के कारण वो नहीं आने वाले हैं। तो अब इंडिया में कोई भी चीफ गेस्ट जो है वो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी पे नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है सीरम इंस्टीट्यूट इंडिया के साथ। यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ से भी जो है उन्हें बहुत ही जल्दी अप्रूवल मिलेगा। अभी उन्हें जो अप्रूवल मिला है वो डी सी जी आई से मिला है, drug control general of India से मिला हुआ है। डब्ल्यू एच ओ जब अप्रूवल देगा तो जो है वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ में ये वैक्सीन जो है वो डिलीवर होना स्टार्ट हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है चाइना के साथ। यहाँ पे चाइना जो है, चाइना ने जो है वो दो डब्ल्यू एच ओ के ऑफिसर्स हैं उन्हें एंट्री नहीं दी है। रीज़न बहुत ही स्टूपिड सा है, मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना चाहूँगा। डब्ल्यू एच ओ के दो मेंबर थे जो चाइना जा रहे थे। यहाँ पे उनके जो एंटीबॉडी रिपोर्ट्स थे ना वो पॉजिटिव थे। अब एंटीबॉडी रिपोर्ट जब पॉजिटिव आता है उसका ये मतलब होता है कि आप जो है वो कोरोना से रिकवर हो चुके हो। हालांकि जब उनका COVID-19 टेस्ट किया गया, स्वैब टेस्ट, तो वो नेगेटिव आया। समझ रहे हो, मतलब उन्हें इन्फेक्शन नहीं है, इन्फेक्शन था वो रिकवर हो चुका है। ऐसे लोगों को चाइना में नहीं जाने दिया गया। उसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, सोचने वाली बात है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट के ऊपर जो जुड़ा हुआ है नए यूके वायरस कोरोना यूके के कोरोना वायरस के साथ। तो इंडिया में जो अब तक 109 केसेस जो है वो रजिस्टर हो चुके हैं, जो काफ़ी कम नंबर माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं लास्ट अपडेट की तरफ जो जुड़ा हुआ है जॉनसन एंड जॉनसन के साथ। यहाँ पे जॉनसन एंड जॉनसन की जो वैक्सीन है वो वन शॉट वैक्सीन है, ये काफ़ी अच्छी और इफेक्टिव वैक्सीन है। तो यहाँ पे जो इनिशियल ट्रायल्स चल रहे हैं उसमें पता चला है कि ये जो है वो काफ़ी लास्टिंग रिस्पॉन्स जो है उसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स जो है ना वो देखने को मिल रहा है, इवन दो सिर्फ एक शॉट की वैक्सीन है। आशा रखता हूँ आज का ये मेडिकल न्यूज़ का एपिसोड आपको पसंद आया होगा और यहाँ तक वीडियो को देखा है तो एक लाइक तो ज़रूर से बनता है। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।